सहारनपुर में बिजली विभाग के जो एससी हैं धीरज जायसवाल, उनको एक वर्चुअल मीटिंग के अंदर कुछ चीज़ें जो है वो बोलना काफ़ी महंगा पड़ गया है। उनको निलंबित करके मुरादाबाद से अटैच जो है वो कर दिया गया है। दो वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर बड़ी तेज़ी से वायरल हो रही हैं। पहली वीडियो में तो साहब जो हैं वो कह रहे हैं कि जिसके घर पर ताला लगा हुआ है तो उसके घर को जला दो।
पाँच छः तो मीटर उखाड़ के रखे हैं सर पीडी भरना है इनके।
नॉट ट्रेसेबल क्या होता है यार?
वो जमा नहीं करते सर तो क्या करें?
कनेक्शन तो विभाग ने ही दी- दिया है।
जी जी।
हैं?
ये सब ताला बंद रहते हैं सर घरों में कोई रहते नहीं सब वहाँ कहीं हरियाणा कहीं कहीं रह रहे हैं सर ये।
घर में आग लगा दो।
घर में सर आग लगा दें कहाँ से? फिर वो सर
कितना पैसा बकाया है?
इसके अलावा एक वीडियो और भी है जिसमें वो ये भी कह रहे हैं कि अगर विधायक फ़ोन कर रहे हैं तो उनका फ़ोन मत उठाओ, फ़ोन काट दो।
कर्मी कितने हैं? सबको बुला लिया करो एक फोन कॉल पे।
जी सर।
112 से पुलिस वालों को बुला लिया करो, वो लोग जो है थाने वालों को बुला लेंगे।
हाँ सर, पिछली बार वहाँ बदतमीजी कर दी थी मोरा गांव में, तो फिर वहाँ थाने में थाने में एफआईआर कराई गई, तो फिर वहाँ पे वो जो विधायक जी थे किरत सिंह जी, उनका इतना प्रेशर आया कि वहाँ वो वापस लेनी पड़ी और लिखी नहीं गई फिर वो।
बदतमीजी को करने दो। विधायक जी का फोन मत उठाओ।
जी सर। जी सर।
फोन नंबर सबका सेव कर लो।
अब आपको बताते हैं कि ये पूरा मामला आखिर है क्या। दरअसल जो एससी धीरज जायसवाल हैं वो अपने जूनियर कर्मचारियों के साथ वर्चुअल तरीके से एक मीटिंग कर रहे थे और उस मीटिंग के अंदर तमाम जूनियर इंजीनियर और एसडीओ के अलावा कुछ एक्शन भी जो है वो वहाँ पर शामिल थे। वर्चुअल तरीके से मीटिंग लेते हुए वो लगातार जो बकायादारों का जो बकाया वसूली का जो अभियान चलाया जा रहा उसका स्टेटस वो उनसे जान जानना चाह रहे थे। कुछ कर्मचारियों ने ये कहा कि साहब कुछ लोग जो हैं उनके घरों में ताले लगे हुए हैं और वो लोग अन्य राज्यों में नौकरी कर रहे हैं। जिसके बाद साहब ने वर्चुअल मीटिंग के अंदर ही बोल दिया कि अगर किसी घर पे ताला लगा हुआ है, बाहर है, तो उसके घर को जला दो। एक और कर्मचारी थे, जब उनसे उनका स्टेटस जाना गया तो उन्होंने कहा कि जब हम बकायेदारों पर कार्रवाई कर रहे थे तो एक विधायक जी का फ़ोन आ गया, विधायक जी का प्रेशर उनके ऊपर आया, तो उस पर भी उन्होंने कहा कि अगर विधायक का फ़ोन आ रहा है तो उनका फ़ोन मत उठाओ, उनके फ़ोन को काट दो। ये दो वीडियो जब सोशल मीडिया पर वायरल हुए तो पूरे बिजली विभाग की फजीहत जो है वो सहारनपुर ही नहीं बल्कि पूरे उत्तर प्रदेश में हुई है। कई लोग इस बयान की, इन वीडियो के वायरल होने के बाद तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं जो हैं वो सोशल मीडिया पर दे रहे थे। तो कोई इनको गुंडागर्दी बता रहा था, तो कोई अमर्यादित भाषा का प्रयोग करना बता रहा था। काफ़ी ट्रोल उनको किया जा रहा था। जिसके बाद जो बिजली विभाग के जो पश्चिमांचल विद्युत निगम लिमिटेड की जो एमडी हैं, जब ये वीडियो वहां तक पहुंचा तो उन्होंने भी पहले तो कहा कि इस पूरे प्रकरण की जो है वो जांच कराई जाएगी और जांच के बाद कार्रवाई होगी। कुछ देर बाद ही साहब के निलंबन का आदेश जो है वो तैयार हो गया और उनको निलंबित कर दिया गया। आदेश में लिखा हुआ था कि जिस तरह से अमर्यादित भाषाओं का प्रयोग उपभोक्ताओं को लेकर किया गया है वो काफ़ी निंदनीय है, जिसके चलते उनको निलंबित किया जा रहा है। साथ ही साथ मुरादाबाद बिजली विभाग के दफ्तर से उनको अटैच भी जो है वो किया जा रहा है। वीडियो वायरल होने के बाद धीरज जायसवाल का भी बयान मीडिया रिपोर्ट्स में देखने को मिला है। वो कह रहे हैं कि जिन लोगों से हम काम करवाना चाहते हैं तो वो इसी तरह की हरकतें करते हैं और वर्चुअल मीटिंग का वीडियो वायरल करके विभाग की फजीहत करा रहे हैं, साथ ही साथ उनको भी बदनाम करने की कोशिश वो कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर जब से ये बिजली विभाग जो अभियान चला रहा है बकायदारों का को लेकर, उसको लेकर जो तमाम उसका जो स्टेटस रिपोर्ट होती है वो लखनऊ देनी होती है, लेकिन जो जूनियर कर्मचारी हैं वो कहीं ना कहीं अपने कार्यों में लापरवाही बरतते हैं। उसी का स्टेटस जानने के लिए वो जब मीटिंग कर रहे थे तो उस मीटिंग में उनके द्वारा इस तरह के शब्द जो है वो प्रयोग किए गए, जिसके बाद उन पर कार्रवाई जो है वो हो गई। अब उस शख्स की भी तलाश की जा रही है जिसने ये वीडियो वायरल किया था। आखिर वो कौन शख्स था? कोई जूनियर इंजीनियर था, कोई एसडीओ था या कोई अन्य कर्मचारी था जिसने इस पूरे वीडियो को रिकॉर्ड किया और उसको सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। बताया जा रहा है कि उस शख्स की भी तलाश हो रही है जिसने ये काम किया है और पूरे बिजली विभाग की फजीहत कराई है। साथ ही साथ उस शख्स की वजह से जो साहब हैं धीरज जायसवाल, उनका भी निलंबन हो गया है। TV9UP के लिए सहारनपुर से विकास कपिल।